तो हेलो मिश्टीडियस बुक मैंबर्स मैं हूँ आपका दोस्त मोनू एंड वैलकम इन मिश्टीडियस बुक चैनल तो कैसे हैं फ्रेंड्स आई होप आप सब लोग बढ़ियाई होंगे अभी अभी एक खबर हात लगी है दोस्तो दरसल ब्रॉक लेसनर के कुछ फोटो जहात लग गए दरसल दोस्तो ब्रॉक लेसनर आजकल कसाई का काम सीख रहे हैं आखिर मीड कैसे बनाया जाता है मीड बनाने वालों के साथ हुआ गए थे दोस्तो आप यह देखिए पहले यहाँ पर दोस्तो ब्रॉक लेसनर का चुटिया वाला लुक आ रहा है सामने जैसा लुक मैंने कुछ टाइम पहले अपना भी रखा था आप देखिए यह है बियर्डेट बूचर ब्लेंड यानि इनका एक खुद का कंपनी है दोस्तो यहाँ पर लिखाया है वाइट फीदर मीड लोकेटेड इन क्रिष्टन यानि क्रिष्टन ओहियो में यह है दोस्तो इनका संस्तान है जहाँ अब मीड बनाके सायद बेशते होंगे इनका यूट्यूब चैनल भी है दोस्तो दिखें यहाँ पर 6 लाग से ज़्यादा सस्क्राइबर भी है तो दोस्तो इन्होंने ही लैसनर को अपने आप बुलाया था और लैसनर को बूचर का काम सिकाया यानि बोचर का यानि जो कसाई का काम होता है मीड बनाना सिकाया इन लोगोंने इन सज्जोनोंने लैसनर को सिकाया दोस्तो सांती दोस्तो इन्होंने यहाँ पर अभी बताया है कि इन्होंने एक वीडियो भी बनाया है जो उनके यूट्यूब चैनल पर जल्दी आ जाईगा साथी दोस्तों Brock Lesnar के return को लेकर एक बहुती बड़ा tweet भी हमारे हाथ लगा है बहुत बड़ा rumor हाथ लग गया है दोस्तों जिससे तय है कि Lesnar जल्द वापस आने वाले हैं चलिए आपको पहले वह tweet भी दिखाते हैं टीवी इंसाइडर वालों ने tweet किया है दोस्तों यहाँ पे इनोंने लिखा है कि Brock Lesnar का return live event में हो सकता है अब देखिए दोस्तों 16 जुलाई से आपको पताया audience आने वाली है अचानक से चुटिया वाले Brock Lesnar भी आ गए दोस्तों ऐसे मैं कहीं Lesnar तुरंत company में तो नहीं आने वाले हैं खेर Brock Lesnar का नया look आपको कैसा लग रहा है दोस्तों अब आप हमें comment करके बताना मत भूलिएगा आप सभी लोगों को Brock Lesnar का कसाई वाला रूप देखकर कैसा लगा यह भी हमें जरूर बताईए जल्द मिलेंगे तब दक रखिए अपना ख्याल मैं मोनो लेता हूँ आप सभी से विदा नमस्कार